नमस्कार दोस्तों, नमस्ते इंग्लिश में फिर से आपका एक बार स्वागत है। हमेशा की तरह आज मैं फिर आपके लिए एक नया सेशन लेके आया हूँ और यह सेशन आपको अंग्रेजी बोलने और लिखने में काफ़ी लाभदायक साबित होगा। आइए इसके पहले आज के सेशन की शुरुआत करें। मैं आपको एक जानकारी दे दूं, जैसा कि मैंने आपसे पहले भी कहा है, यदि आप अंग्रेजी बोलना चाहते हो, फर्राटेदार अंग्रेजी बोलना चाहते हो तो देर ना करें, आज ही प्ले स्टोर से नमस्ते इंग्लिश ऐप डाउनलोड कीजिए और अनलिमिटेड अकाउंट ज्वाइन कीजिए। अनलिमिटेड अकाउंट ज्वाइन करने से आप यहाँ बिना किसी की मदद से फर्राटेदार अंग्रेजी बोलना सीख सकते हैं। तो चले आज के सेशन की ओर। आज के लेसन में हम कुछ ऐसे वाक्य बनाना सीखेंगे जिनका उपयोग हम अपनी इच्छा व्यक्त करने के लिए करते हैं। आमतौर पर ऐसी इच्छा जो पूरी ना हो या उसकी उम्मीद बहुत कम हो, तो ऐसे वाक्य को हिंदी में हम काश शब्द से शुरू करते हैं। जैसे यदि आपको गाने की इच्छा है लेकिन आप जानते हैं कि ये ऐसी उम्मीद है पूरी नहीं हो सकती क्योंकि सभी आदमी अच्छा नहीं गा सकते, तो आप इसको अंग्रेजी हिंदी में बोलेंगे काश मैं गा सकता। तो काश एक ऐसा शब्द है जिसका उपयोग हम करते हैं ऐसी इच्छा को व्यक्त करने के लिए जिसको हम पूरी ना कर सकें। तो काश एक ऐसा शब्द, जैसे मैंने कहा, जिसको हम हम उम्मीद पूरी करने वाली इच्छा को व्यक्त करने करते हैं। इसको अंग्रेजी में हम अगर बोलना चाहें तो अंग्रेजी में इसको हम बोलते हैं I wish I could. I wish I could. So I wish I could का हिंदी में अर्थ काश ही होता है। आइए अब इसकी परिभाषा जान लें। तो अगर हम इसकी परिभाषित करना चाहें तो हम इसको ऐसा बोल सकते हैं कि जब हमें अपनी कोई ऐसी इच्छा व्यक्त करनी हो जो पूरी ना हो सके या उसकी उम्मीद बहुत कम हो, तो हिंदी में का वाक्य को काश से शुरू करते हैं। इसी तरह अंग्रेजी में बोलने के लिए I wish I could का प्रयोग करके वाक्य शुरू किया जाता है। यहाँ पर जब रूल की बात करें तो हम ध्यान देने की बात है कि could के बाद verb का base form यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ verb ही यूज होता है। अब आइए हम इसके कुछ उदाहरण देखते हैं जिससे कि आप सीखेंगे कि आप काश वर्ड का I wish I could से सेंटेंस कैसे बना सकते हैं। तो उदाहरण में यदि आप ऐसा बोलना चाहें काश मैं बेहतर गा सका सकता, तो अंग्रेजी में इसको बोलेंगे I wish I could sing.
ठीक यही तरीके से अगर आप बोलना चाहते हो कि काश मैं वहाँ होता, तो उसको आप अंग्रेजी में बोल सकते हो कि काश मैं वहाँ होता, तो उसको अंग्रेजी में आप बोल सकते हो कि I wish I could have been there. ठीक है, तो पहला वाक्य मैंने आपको बताया I wish I could sing better. दूसरा वाक्य I wish I could have been there. अगर आप अंग्रेजी में बोलना चाहते हैं काश मैं उड़ सकता, तो इसको आप बोलेंगे अंग्रेजी में I wish I could fly. ठीक उसी तरीके से यदि आप कहना चाहते हो कि काश मैं उससे लड़ सकता, आप इच्छा व्यक्त करना चाहते हो कि काश मैं उससे लड़ सकता, तो ऐसे वाक्य को बनाने के लिए आप बोलेंगे I wish I could fight with him. तो आपने देखा कि आप किस तरीके से काश शब्द अर्थात अंग्रेजी में इसको बोले I wish I could का इस्तेमाल करके आप ऐसी इच्छा को व्यक्त कर सकते हो जिसकी उम्मीद होने की संभावना कम है। मुझे आशा है कि आज का ये सेंटेंस आपका मेकिंग जो लेसन है आपके लिए यूज़फुल रहा होगा और आप इससे फ़ायदा उठाएंगे। इसी तरह के अन्य लेसन को जानने के लिए आज ही नमस्ते इंग्लिश ऐप को डाउनलोड करें और अनलिमिटेड अकाउंट ज्वाइन करें। नमस्कार।